आपके घर में अगर कोई पालक नहीं खाता है, पालक बनते ही सबके मुंह चढ़ने लगते हैं, नाक सिकुड़ने लगते हैं, तो ये वाली रेसिपी एक बार ट्राई कर लीजिएगा। लहसुन वाला पालक मैंने बनाया है और सच में बहुत टेस्टी बनता है। अगर ये वाली सब्जी आप बनाएंगे तो पालक सबका फेवरेट बन जाने वाला है और बहुत ही आसान सी रेसिपी है। तो चलिए बताती हूँ इस वीडियो में मैं कि किस तरीके से बनानी है ये वाली सब्जी। अच्छा, इस सब्जी के लिए क्या करना है कि मैंने लिया है पालक और पालक को लंबे लंबे स्ट्रिप्स में कट किया है इस तरीके से। अच्छे से पहले धो लेना उसको और फिर उसको ऐसे लंबी लंबी स्ट्रिप्स में कट कर लेना है। अब हमें क्या करना है कि पालक को या तो आप उबाल सकते हो, लेकिन अगर आप उबालोगे पालक को तो पालक का सारा न्यूट्रिशन ख़त्म हो जाएगा। और पालक को थोड़ा सा अगर हम सब्जी में ऐसे यूज़ करेंगे तो पालक का जो हल्का सा कसैलापन होता है वो सब्जी का टेस्ट ख़राब कर देगा। तो हम क्या करते हैं, इसको ब्लांच कर लेते हैं, हल्का सा इसमें गर्म पानी छोड़ देंगे डाल करके। तो उससे क्या होगा, पालक को हमें उबालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, पालक के न्यूट्रिशन भी बरकरार रहेंगे और पालक जो है जैसा हमें चाहिए थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा और इसका जो कसैलापन है वो निकल जाएगा। तो हमें क्या करना है कि उबलता हुआ पानी लेना है और उसको पालक में डाल देना है और लगभग पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे इसको ऐसे ही डिप करके पालक को गर्म पानी में, तो हमारा काम हो जाएगा। और जब तक पालक हमारा ब्लांच होता है, एक मिक्सर जार में मैंने लिया है एक चम्मच मूंगफली के दाने, रोस्टेड मूंगफली ली है, एक चम्मच तिल लिया है और एक चम्मच ही मैंने लिया है इसमें बेसन। और थोड़े से मेरे पास में काजू बादाम की कटिंग सी पड़ी थी वो डाली है, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास में है तो डाल लें वरना स्किप कर दें। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो हरी मिर्च रफली चॉप करके, थोड़ी सी अदरक ग्रेट करके डाल रही हूँ। अदरक थोड़ी हार्ड होती है, पिसने में थोड़ा मुश्किल होता है, तो मैं इसको ग्रेट करके डाल रही हूँ ताकि फटाफट पिस जाए ये। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि इसको पीसना आसान रहेगा और बिल्कुल फाइन पेस्ट इसका बना लेंगे। तो यहाँ देखिए बिल्कुल क्रीमी सा पेस्ट मैंने इसका बना लिया है। ये बहुत ही बढ़िया टेस्ट भी देगा सब्जी में और बहुत ही क्रीमी सा टेक्सचर आ जाएगा इससे सब्जी का। और इधर पाँच से सात मिनट हुए थे, हमारा पालक भी जो है वो बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया ये देखिए। तो अब हमें क्या करना है, इसको निकाल लेना है पानी से बाहर, छलनी के अंदर निकाल लेते हैं इसको। और छलनी में निकालने के बाद में एक बार इसके अंदर ठंडा पानी डाल देंगे। और अब इसको हम थोड़ा सा स्क्वीज़ कर लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी है पालक से वो निकल जाए और पालक थोड़ा सा क्रश हो जाए। तो इस तरीके से हाथ से इसको हल्का हल्का दबा दें। अब एक पैन में चार पाँच चम्मच तेल लेंगे। तेल जैसे ही गर्म होगा इसके अंदर हमें डाल देना है जीरा और थोड़ी सी हींग। और अब इसमें हम डालेंगे तीन चार चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन इसमें खूब सारा डालेंगे, लहसुन का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा सब्जी के अंदर। और लहसुन जब आप डालो तो गैस की फ्लेम को कम कर देना और लहसुन को थोड़ी सी देर ब्राउन होने तक पकाना। तो यहाँ देखिए लहसुन थोड़ा सा ब्राउन हो गया है। तो लहसुन जब इस तरीके से ब्राउन हो जाएगा तब उसके अंदर आप एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना और प्याज को सॉफ्ट होने तक भून लेना।
तो प्याज यहाँ पर भुन चुका है। प्याज जब अच्छे से भुन जाएगा तब इसके अंदर डालेंगे मसाले। तो मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल देना। मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और डेढ़ चम्मच ही मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर। मसालों को मिक्स कर लेंगे और उसके बाद में इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे। पानी डालने से जो मसाले हैं वो तले में चिपकेंगे नहीं। और अब मसालों को दो तीन मिनट के लिए हमें भून लेना है। मसाले जब भुन जाएंगे तब इसके अंदर हम डालेंगे एक टमाटर का पेस्ट बनाकर। और टमाटर का पेस्ट डालने के साथ ही आप उसमें डाल देना नमक। नमक डालने से टमाटर फटाफट पक जाएगा। अच्छा, नमक डालते टाइम आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि पालक का जो टेस्ट होता है वो थोड़ा सा नमकीन होता है, तो palakkisabji में नमक थोड़ा कम ही डाला जाता है। बाकी आप टेस्ट कर लेना बाद में, अगर आपको लगे नमक कम है तो थोड़ा सा और डाल देना। अब ये जो टमाटर है इसको लगभग एक मिनट के लिए हमें पकाना है और एक मिनट में जो मसाला है फिर से तेल जो है वो मसाला छोड़ने लग जाएगा, तेल सेपरेट हो जाएगा मसाले से। तब इसके अंदर वो जो मूंगफली और तिल का पेस्ट हमने बनाया था वो ऐड कर देंगे और साथ ही थोड़ा सा इसके अंदर पानी भी ऐड कर देंगे। अब क्योंकि ये जो पेस्ट था इसके अंदर हमने डाला था बेसन, तो बेसन जब हम डालते हैं तो बेसन तले में चिपकता है, तो ध्यान रखिएगा ये पैन में चिपकेगा, तो इसको आप लगातार चलाते रहना जब तक कि ये जो मसाला है ये अच्छे से पक जाए और तेल इसे सेपरेट होने लगे, तब तक आप इसको चलाते रहना, वरना जो बेसन है वो तले में चिपकना शुरू हो जाएगा और सारी सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो जैसे जैसे ये पकेगा, तेल आप देख सकते हो ऊपर तेल अलग हो गया है मसाले से, तो इस तरीके से जब तेल सेपरेट हो जाएगा तब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे पालक और फिर पालक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले में। अब यहाँ पर देखिए ये काफ़ी थिक है क्योंकि बेसन की वजह से सब्जी में काफ़ी अच्छी थिकनेस आ गई है, तो इसकी जो ये थिक है इसको थोड़ा थिकनेस कम करने के लिए इसके अंदर थोड़ा सा एक या डेढ़ कप के आसपास पानी और डाल दीजिएगा आप। पानी यहाँ पर मैं गर्म ही डाल रही हूँ ताकि जो cooking प्रोसेस है वो चलता रहे, वो बीच में रुके नहीं। और अब क्योंकि हमने पालक को ब्लांच ही किया था, पालक थोड़ा सा क्रंची है, हल्का सा क्रंच है पालक में, तो पालक को सॉफ्ट होने तक लगभग दो या तीन मिनट के लिए इसको हम पकाएंगे। तो इस पर ढक्कन लगा देंगे पैन पर और इसको बीच-बीच में चेक करते रहेंगे, बीच-बीच में चलाते रहेंगे और दो तीन मिनट के लिए पालक को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। और दो तीन मिनट के बाद में पालक जो है वो सॉफ्ट हो जाएगा और सब्जी जो है हमारी वो बनकर के रेडी हो चुकी है। आप चाहो तो इसको ऐसे भी सर्व कर सकते हो, लेकिन मैं इस पर तड़का और लगाऊंगी, तड़के से इसका जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो गैस को बंद कर देंगे और अब तड़का लगाएंगे। तो तड़के के लिए मैंने लिया है एक चम्मच घी और घी को मेल्ट होने देंगे। जैसे ही घी मेल्ट होगा इसके अंदर डालेंगे एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन डालते टाइम आप गैस की फ्लेम को एकदम कम कर दें ताकि लहसुन जले नहीं। हल्का सा लहसुन को दस सेकेंड, दस या पंद्रह सेकेंड के लिए भून लेंगे। और भूनते टाइम ही देखिए मैंने गैस को बंद कर दिया है क्योंकि घी तो गर्म हो चुका है और गर्म घी में ही हमारा लहसुन भून जाएगा हल्का सा। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, कलर बहुत अच्छा आएगा इसे सब्जी में। अब इसको मिक्स कर लेंगे और ये जो तड़का है ये डालेंगे सब्जी के अंदर।
तो लहसुन मैंने इस सब्जी में काफ़ी सारा यूज़ किया है, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आया सब्जी में। थोड़ा सा तड़का मैं रख लूँगी, बाद में गार्निशिंग में काम में लेंगे। तड़के को मिक्स कर देंगे सब्जी में। और सब्जी को सर्व करते टाइम थोड़ा सा तड़का जो बचा के रखा था वो ऊपर से गार्निश कर दें। लीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही हेल्दी सी ये सब्जी बन करके रेडी हो चुकी है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सच में आपको बहुत पसंद आएगी। इवन घर में सबको बहुत अच्छी लगेगी और बार बार ये वाली सब्जी की डिमांड होगी घर में। तो रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएँ। फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे, तब तक के लिए बाय, स्टे कनेक्टेड, खमा गणेशा।